Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. This is your teacher Shilpi Tiwari और आज हम शुरू करेंगे class 5 जीके का फर्स्ट टॉपिक जिसका नाम है endangered plants. What do you mean by endangered plants? So children, आप यहाँ पे तो वर्ड को समझ पा रहे होंगे कि लिखा हुआ है डेंजर। डेंजर माने खतरा है ना, कहते हैं ना ओ इट इज डेंजरस, उसके पास नहीं जाना, ओ वो जगह डेंजरस है वहां नहीं जाना। डेंजर का मतलब होता है खतरा। लेकिन आज हम जो टॉपिक करने वाले हैं वो किसके बारे में करने वाले हैं? plants. और plants के ऊपर क्यों लिखा है endangered? क्योंकि चिल्ड्रन हम बात करने वाले हैं endangered plants की, माने plants which are in danger situation, माने जो plants बहुत जल्दी दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए खत्म होने वाले हैं, एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, उन plants को कहा जाता है endangered plants. Plants which are in danger and were very very soon to get extinct, those plants are known as endangered plants. Clear? So children, कोई भी चीज हमेशा नहीं रहती। अगर चीज को बचाना होता है तो उन्हें हमें प्रोटेक्ट भी करना होता है। आप हर चीज को कैजुअली तो नहीं ले सकते क्योंकि हर चीज का एक वक्त होता है और अगर सिचुएशन उसके फेवरेबल में नहीं है तो वो चीज आपसे दूर चली जाती है। वही हुआ इन plants के साथ। क्यों बने ये endangered plants? भाई नेचर ने तो हमें plants दिए थे, तो आज हम क्यों बातें कर रहे हैं endangered plants की? और plants ही नहीं, अब तो चिल्ड्रन एनिमल्स भी के भी ऐसे बहुत से स्पीशीज हैं जो कि बन चुके हैं endangered. और ये सिचुएशन क्यों अराइज हो रही है? ये सिचुएशन हम ह्यूमन बींग्स के कारण ही अराइज हो रही है, क्योंकि चिल्ड्रन हमने इन चीजों को संभाल के नहीं रखा। हमने अपने सेल्फिशनेस के लिए, अपने घरों को बनाने के लिए, अपनी चीज़ों को बनाने के लिए क्या किया, इनके हैबिटेट को नुकसान पहुंचाया। हैबिटेट मतलब जैसी चीज़ें, इन्वायरमेंट, जिस प्रकार का इनको माहौल चाहिए होता है ग्रो करने के लिए, सस्टेन करने के लिए, लिव करने के लिए, वो हमने क्या किया, नष्ट कर दिया, बर्बाद कर दिया। फॉरेस्ट है तो काट रहे हैं, फॉरेस्ट है तो उसकी जगह उन एनिमल्स के घरों में, उन एनिमल्स के फॉरेस्ट एरिया में हम अपने खुद के घर बना रहे हैं, तो वो कहाँ जाएंगे? और इसलिए धीरे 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 ये plants और एनिमल्स क्या होते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं। और इनके क्या लिस्ट बनाई जाती है चिल्ड्रन, लिस्ट IUCN द्वारा बनाई जाती है और ये देखा जाता है कि इनकी स्पीशीज अब कितनी बची है प्लैनेट अर्थ में। ओके, और जैसे जैसे इनका नंबर रिड्यूस होने लगता है उनको endangered स्पीशीज में क्या कर दिया जाता है, लिस्टेड कर दिया जाता है।
Yes, and then scientist and other researchers they try to protect them. लेकिन अगर उन्हें वक्त के रहते नहीं संभाला गया तो वो हमेशा के लिए क्या हो जाते हैं, एक्सटिंक्ट हो जाते हैं। Clear? So children, today in the topic endangered plants हम उन plants के बारे में डिस्कस करेंगे, उन फ्यू plants के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि क्या है, endangered की लिस्ट में है। वैसे तो there are many plants children जिन्हें लिस्ट में डाला गया है, लेकिन सारे plants को तो नहीं कवर किया जा सकता। सो इसलिए those plants which are very very important to know about them, उन्हीं plants के बारे में हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि कैसे इन्हें बचाया जा सकता है, how can we conserve them. Clear? So let's start the topic endangered plants. Just like animals, certain plants are also at the verge of extinction. Yes, as I told you कि plants जो हैं वो एनिमल्स की तरह कहाँ हो रहे हैं, एक्सटिंक्ट हो रहे हैं। ओके, वर्ज ऑफ extinction मतलब बिल्कुल पॉइंट पर है कि भाई कभी ना कभी, कभी भी क्या हो सकते हैं, एक्सटिंक्ट हो सकते हैं। और इसलिए क्या करना है, उन्हें बचाना है, उन्हें कंजर्व करना है, राइट right? क्यों कंजर्व करना है? क्योंकि चिल्ड्रन अगर आपको अपने एनवायरनमेंट में इकोलॉजिकल सिस्टम को बैलेंस करना है तो हमें plants, एनिमल्स को बचाना होगा। हर एक चीज डिपेंडेंट है एक दूसरे पे। मान लो अगर हमने कुछ plants को नहीं बचाया चिल्ड्रन, और वो plants किसी एनिमल के क्या हुए, मेन फूड हुए, तो क्या होगा? वो एनिमल्स अगर उस प्लांट को नहीं खा पाया तो वो भूखा ही मर जाएगा और धीरे-धीरे वो एनिमल्स की पॉपुलेशन भी दुनिया से क्या हो जाएगी, गायब हो जाएगी। अब अगर वो एनिमल खाना किसी दूसरे एनिमल का था तो वो वाला एनिमल भी सफर करेगा और धीरे-धीरे करके जो पूरी फूड चेन बनती है कि एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, वो सब लोग अफेक्ट होंगे और फिर आएगी हमारी बारी भी। इसलिए ये नहीं सोचना है कि ये वाला प्लांट जा रहा तो क्या हुआ, एक्सटिंक्ट ही तो हो रहा है, there are numerous plants also. No, nothing can be taken lightly, क्योंकि सारी चीजें कहीं ना कहीं एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट है। और इसलिए हमें हर एक प्लांट स्पीशीज को, हर एक एनिमल स्पीशीज को बचाना है। ठीक है। So just like animals, certain plants are also at the verge of extinction. जैसे एनिमल्स एक्सटिंक्ट हो रहे हैं उसी तरह से plants के भी लिस्ट बन गए हैं जो कि एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। They need to be conserved, otherwise we will not be able to see them and more. Children, समय आ गया है कि हमें उन्हें बचाना है, कंजर्व करना है, प्रोटेक्ट करना है, नहीं तो हम उन्हें कभी भी नहीं देख पाएंगे। We will not be able to see them.
Right right? और ऐसे भी plants हैं जिन पे हम पूरी तरह से निर्भर करते हैं, पूरी तरह से डिपेंडेंट हैं, और अगर वो plants हमेशा हमेशा के लिए एक्सटिंक्ट हो गए तो हम और हमारे बाद की जो फ्यूचर जनरेशन है वो कितना सफ़र करेगी, isn't it? So that is why children, they need to be conserved, otherwise we will not be able to see them and more. Cutting, fire and pollution are destroying these plants rapidly. अब क्या रीजन है, क्यों ये endangered plants हो चुके हैं, क्यों ये खत्म हो रहे हैं धीरे धीरे? उसका सबसे बड़ा कारण है चिल्ड्रन deforestation. क्या कारण है? deforestation. अब आप बोलोगे टीचर deforestation क्या होता है? सो deforestation का मतलब होता है कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज। और क्यों काटे जाते हैं ट्रीज? ट्रीज काटे जाते हैं हमारे ही लाइफ के लिए। भाई हमारी लाइफ कंफर्टेबल हो, हमें दूसरों से क्या लेना देना, इसलिए हम धड़ाधड़ धड़ाधड़ ट्रीज को कट करते हैं। लेकिन ये नहीं सोचते कि जो ट्रीज हम कट कर रहे हैं वो किसी के हैबिटेट है, वो एनिमल्स का हैबिटेट है। ट्रीज कट कर रहे हो तो आप सीधे सीधे plants को दुनिया से हटा रहे हो, क्योंकि plants तो वैसे ही कितना टाइम लेती है ट्री बनने के लिए। It is a very slow process, but we do not bother about it. हमें तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। यही सबसे बड़ा कारण है कि आज हमारे पास जो plants और एनिमल्स हैं उनकी लिस्ट बन गई है endangered स्पीशीज की, राइट right? जगह जगह हम पेड़ काट रहे हैं, जंगल के जंगल खत्म कर रहे हैं, अपने घर बना रहे हैं, आग लग जाती है, आग कंट्रोल नहीं कर रहे हैं। आग क्यों लगती है? क्योंकि हम ही कुछ ऐसा करते हैं, इंडस्ट्रीज चला रहे हैं, फायर का कुछ काम करते हैं और हमारी लापरवाही के कारण पूरे पूरे जंगल खाक उड़ जाते हैं। pollution, इतनी pollution फैला रहे हैं कि कुछ plants जो नहीं सस्टेन कर पाते इतना प्रदूषण, वो खत्म होते जा रहे हैं। एनिमल्स जो इतना pollution नहीं सस्टेन कर पाते वो खत्म होते जा रहे हैं। और यही सबसे बड़ा कारण है इन plants का डिस्ट्रॉय होने का, राइट? सो कहीं ना कहीं children, these all reasons are behind of these plants which are being endangered species now. And तभी कहा जा रहा है कि please stop cutting down the trees, do not affect the forest, forest को मत छुओ, फॉरेस्ट के एरिया को ऐसे ही रहने दो, वहां पे जाके कंस्ट्रक्शन मत चालू करो, फॉरेस्ट की ट्रीज को मत कट करो, जंगल में आग लगने से बचाओ। बट नहीं, we do not listen to them. और फिर हमारी ऐसी लिस्ट क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। ऑस्ट्रेलिया में तो हर साल चिल्ड्रन कितनी आग लगती है, कितने फायर आते हैं वहां पर, और कितने ही प्लांट और कितने ही एनिमल्स चिल्ड्रन इस तरह से खत्म हो जाते हैं। यस, और it is a very sad thing children that we humans are not taking this thing seriously. Okay, so cutting, fire, pollution and of course deforestation is the main reason behind that ये सारे plants और एनिमल्स क्या हो रहे हैं, endangered zone में जा रहे हैं। क्लियर?
Next, some of the endangered plants. तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स बताती हूँ कि कौन-कौन से plants क्या हो चुके हैं, endangered लिस्ट में आ चुके हैं। So there are plants children जो कि इंडिया में नहीं है, बाकी देशों में है, बट कहीं भी हो अफेक्ट सबको पड़ने वाला है एक ना एक दिन, और इसलिए यहीं पे वो एग्जाम्पल्स बताए गए हैं जो कि endangered plants की लिस्ट में है। Like corn cockle, chickweed wintergreen, geissorhiza radians, dwarf biarch, eucalyptus fir etcetera. ये सारे plants जो कि कभी पूरे के पूरे जंगलों में फैले रहते थे, आज क्या बन चुके हैं, endangered. माने बहुत जल्दी दुनिया को टाटा बाय बाय करने वाले हैं और फिर कभी नहीं दिखने वाले, और साथ में चले जाएंगे इनकी जितनी भी स्पेशल फीचर्स हैं, जितनी भी क्वालिटीज हैं वो सब, right? And that is why these examples are given, that you please look these examples carefully, that these are the plants. कभी अगर क्वेश्चन में आ गया कि ऑप्शन दिया हुआ है कि आपको बताना है कि क्या ये प्लांट endangered स्पीशीज में है, तो आपको समझना पड़ेगा, लर्न करना पड़ेगा कि these plants are those endangered plants. ठीक है, आगे और भी हम डिस्कस करेंगे उन endangered plants के बारे में और जानेंगे कि भाई ये कौन से ऐसे प्लांट हैं जो कभी पूरे जंगलों में फैले रहते थे और आज बन चुके हैं endangered, ओके, और बहुत जल्दी एक्सटिंक्ट होने वाले हैं। So the first example is dawn redwoods. क्या नाम है? Dawn redwoods. यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर, ये है उस प्लांट की जिसका नाम है dawn redwoods. चिल्ड्रन, ये जो dawn redwoods है ये आपको बेसिकली चाइना के एरियाज में मिलता है। Okay, these rare plants were rediscovered in China. क्योंकि पहले तो ये पूरी दुनिया में थे, लेकिन धीरे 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 ये क्या होते गए, सिमटते गए और अब आपको सिर्फ चाइना के एरिया में मिलते हैं और बहुत जल्द चाइना से भी हटने वाले हैं और इसलिए क्या हो जाएंगे ये, ये plants एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। पर सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो प्लांट है जो कभी इतने ज्यादा कॉमन थे कि ये प्लांट चिल्ड्रन 50 मिलियन ईयर्स से भी ऊपर के हैं। ओके, जब हम सोच भी नहीं सकते, हमारे एंसेस्टर्स भी नहीं सोच सकते, ये उतने पुराने plants हैं। ये प्लांट चिल्ड्रन डायनासोर्स के टाइम के हैं। Yes, can you imagine dinosaurs जो कि 66 मिलियन ईयर्स अगो पे हमारे प्लानिट में रहा करते थे। ओके, उस समय से ये plants इतने कॉमन हैं और पूरे पृथ्वी में फैले हुए थे। लेकिन ह्यूमन इंक्रोचमेंट है ना, ह्यूमंस ने कट करना शुरू किया इन्हें, अपने लिए घर बनाना शुरू किया, इनका हैबिटेट नष्ट करना शुरू किया और ये स्थिति बन गई कि रेड डॉन, dawn redwoods आज क्या हो चुके हैं, endangered स्पीशीज में आ चुके हैं। वो plants जो कि डायनासोर्स के टाइम से हमारे पूरे पृथ्वी में फैले हुए थे, आज ये धीरे-धीरे क्या हो रहे हैं, एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, इजंट it? और इसलिए इन्हें कंजर्व करना है जरूरी, क्योंकि ये plants बहुत ही हैं स्पेशल।
Isn't it? So this is dawn redwoods children, rare plants which were discovered in China. और इसलिए आज की डेट में ये सिर्फ चाइना के एरियाज में मिलते हैं। Okay, next example, sago palm. Okay, now the next picture can you see here, it is of sago palm. और ये प्लांट भी बहुत जल्द क्या होने वाला है, एक्सटिंक्ट होने वाला है। इसके भी नंबर्स क्या हो रहे हैं, धीरे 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 क्या हो रहे हैं, रिड्यूस हो रहे हैं। Okay, now sago palm found in Japan, they are slow growing evergreens. Okay children, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो plants हैं ये बहुत धीरे धीरे बढ़ते हैं और अगर इन्हें कट कर दिया जाए तो अब आप सोचो कि ये प्लांट जो ऑलरेडी इतने स्लो बढ़ रहे हैं तो आप उनको क्या कर रहे हो, उनके नंबर्स को रिड्यूस ही कर रहे हो, बढ़ा नहीं रहे हो। एक तो वैसे ही ये बहुत धीरे धीरे बढ़ते हैं, ऑल्सो इनका जो इनफ्रीक्वेंट प्रोडक्शन है, माने इनकी जो फ्रीक्वेंसी है प्रोड्यूस करने की, that is very very infrequent, है ना, लगातार नहीं होते, कभी-कभी होते हैं और इसलिए इनफ्रीक्वेंट है। अब जो चीज़ अगर इनफ्रीक्वेंट प्रोड्यूस हो, कभी-कभी प्रोड्यूस हो, तो वैसे ही उनके नंबर्स क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। And that is why these sago plants are now reducing in numbers, they are decreasing in numbers children. ठीक है, and then other reasons behind कि इनको टेम्परेचर वैसा नहीं मिल पाता बढ़ने के लिए, इनको जैसे कूल टेम्परेचर चाहिए तो वार्म टेम्परेचर में ये लोग नहीं सस्टेन कर पा रहे हैं, सर्वाइव कर पा रहे हैं, और धीरे-धीरे वैसे ही अर्थ का टेम्परेचर राइज हो रहा है। तो बहुत से ऐसे plants हैं जिनको क्लाइमेट चेंज के कारण क्या होना पड़ रहा है, एक्सटिंक्ट होना पड़ रहा है, क्योंकि इनकी टेंडेंसी जिस एनवायरनमेंट में बढ़ने की है, ग्रो करने की है, वो इनको मिल ही नहीं रहा है। And that is all happening because of the pollution, greenhouse effect and of course deforestation. ठीक है, तो ये भी एक प्लांट है जो बहुत जल्द क्या होने वाला है, एक्सटिंक्ट होने वाला है। मिलता है जापान में और नाम है sago palm. क्लियर? और दिखता ऐसा है। Let's see which is the next plant, Venus flytrap. Now this plant is children carnivorous plant. कौन सा प्लांट है ये? कार्निवोरस प्लांट है। कार्निवोरस प्लांट क्या होते हैं? Carnivorous plants are those plants जो अपना प्रे खुद ही लेते हैं, माने they are insectivorous plants, meat eaters, और अपने शिकार को खुद फंसाते हैं। They trap their own prey and that is why they are known as insectivorous plants, isn't it? लेकिन very sadly, it is to be said that even your Venus flytrap is an endangered species. बहुत जल्द ये भी क्या होने वाला है, एक्सटिंक्ट होने वाला है। ओके, और ये कब पता चला था? ये 2016 में पता चला था आईयूसीएन के द्वारा कि venus flytrap भी बहुत जल्दी दुनिया से टाटा बाय बाय बोलने वाला है अगर इन्हें नहीं बचाया गया तो।
It is an insectivorous plants that eat insects. First of all ये तो बहुत स्पेशल प्लांट है, कार्निवोरस है। भाई सारे प्लांट्स इंसेक्ट्स को खाते हैं क्या? मीट खाते हैं क्या? नो। रेयर प्लांट्स होते हैं जो कि होते हैं कार्निवोरस, और उनमें भी, भी ये प्लांट्स क्या हो रहे हैं, खत्म हो रहे हैं। कारण क्या है? लोग इन्हें कट कर रहे हैं कलेक्ट करने के लिए, म्यूजियम्स में रखने के लिए, ऑल्सो इंक्रोचमेंट कर रहे हैं, इनका जो हैबिटेट है उनको नष्ट कर रहे हैं। फायर के कारण ये सब नहीं बच पा रहे, नहीं सर्वाइव कर पा रहे और धीरे-धीरे इनके नंबर्स रिड्यूस होते जा रहे हैं। ठीक है, so this plant venus flytrap is also very soon going to be extinct from the world if we do not conserve them, if we do not protect them. Okay, next, silver swords. अब next picture, can you see silver swords? एक तो कलर थोड़ा सिल्वर जैसा है और आप देख सकते हैं इनके जो ऊपर की जो टहनियां हैं वो स्वॉर्ड्स की तरह है, तलवारों की तरह है, और इसलिए इनका नाम दिया गया है silver swords. These plants found in volcanic islands of Hawaii. और ये प्लांट्स कहाँ मिलते हैं? ये प्लांट्स मिलते हैं हवाई में, लेकिन ये भी बहुत जल्द एक्सटिंक्ट होने वाले हैं और सबसे बड़ा कारण है इनका क्लाइमेट चेंज, क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इनको जैसा मौसम चाहिए वैसा मिल नहीं रहा है, टेम्परेचर वार्म हो गया है, गर्मी ज़्यादा हो गई है और इन्हें जिस प्रकार का माहौल चाहिए थोड़ा सा कूल ठंडा, वो इन्हें मिल नहीं रहा। And that is why the silver swords are getting extinct very soon. Okay, इनके नंबर्स रिड्यूस हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं और इसलिए इन्हें भी endangered plants की लिस्ट में डाल दिया गया है। So these are silver swords. Now the next one, knowltan cactus. Okay, knowltan cactus एक कैक्टस का ही क्या है चिल्ड्रन, स्पीशीज है, कैक्टस का ही टाइप है और इन्हें ड्वार्फ कैक्टस के नाम से भी जाना जाता है। dwarf कैक्टस क्यों? क्योंकि इनकी हाइट बिल्कुल भी नहीं बढ़ती, कुछ सेंटीमीटर्स तक ही ये ग्रो करते हैं और इसलिए इन्हें बौने कैक्टस के नाम से भी जाना जाता है। Picture can you you can see that knowltan cactus looks like this. ठीक है, कैक्टस है तो ऑब्वियसली इनमें क्या होंगे, कांटे होंगे, थॉर्न्स होंगे। बट this knowlton cactus भी क्या हो रहे हैं, धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं दुनिया से। कैक्टस की पूरी प्रजाति ही धीरे धीरे खत्म हो रही है क्योंकि कैक्टस को जैसा हैबिटेट चाहिए वो मिल नहीं रहा है। प्लस ह्यूमंस इंक्रोचमेंट कर रहे हैं, फॉरेस्ट कट कर रहे हैं, जैसा इनको पूरा स्टेट चाहिए बढ़ने के लिए, ग्रो करने के लिए, वो नहीं मिल पा रहा और ये धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं। So they are the world's rarest cacti. अब आप सोचिए, वैसे ही दुनिया के सबसे रेयरेस्ट कैक्टाई हैं because of their sizes, very very small in size. Okay, और इसलिए इनका नाम क्या है, ड्वार्फ है।
इन्हें ड्वार्फ भी कहा जाता है क्योंकि इनके साइज बिल्कुल भी बढ़ते नहीं हैं, बहुत ही few centimetres they grow in size. लेकिन वर्ल्ड की रेयरेस्ट कैक्टाई जिन्हें हमें बचाना चाहिए उनको भी we are not able to protect them and very soon ये भी क्या हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे अगर इन्हें कंजर्व ना किया गया तो। ठीक है, ओके। नेक्स्ट, brush lilies. तो ये भी लिलीज की प्रजाति के ही हैं जिनका नाम है brush lilies चिल्ड्रन। ठीक है, they are eaten by possums. Possums क्या है? पॉजम एक एनिमल है जो कि अमेरिका में मिलता है और पॉजम का ये फेवरेट फूड है, मेन डाइट है जिसका नाम है brush lilies. और इसलिए जैसे जैसे उनके नंबर बढ़ रहे हैं हम इन्हें बचा नहीं पा रहे, इन्हें इंक्रीज नहीं कर पा रहे इनके प्रोडक्शन में, और ये धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, खत्म हो रहे हैं। ठीक है, so brush lilies is also one of the endangered plants and by IUCN इनको भी लिस्ट किया गया है endangered plants में। All right, so brush lilies eaten by possums and also there are other reasons के fire हो जाता है, आग लग जाती है और ये plants वैसे ही grow नहीं करते fast और बहुत सारे possums इनको खा लेते हैं और इसलिए धीरे-धीरे ये दुनिया से खत्म होते जा रहे हैं। तो अब आप समझे, इतने सारे एग्जाम्पल्स किया हमने और हर एग्जाम्पल में हमें यही समझ में आया कि fire, cutting down of trees, pollution और जो क्लाइमेट में चेंजेस हो रहे हैं इनके कारण ही ये plants क्या हो रहे हैं, धीरे-धीरे कम होते जा रहे हैं। और कंजर्व के बारे में हम सोच नहीं रहे। जो भी कंजर्वेशन के वेज हैं वो बहुत ही थोड़े से हैं जिनसे इतने सारे plants को नहीं बचाया जा सकता। इसलिए क्या ज़रूरी है कि सबके अंदर अवेयरनेस हो कि हमें plants को प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि कहीं ना कहीं पूरी की पूरी फूड चेन क्या होती है, अफेक्ट होती है, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। अब जैसे यहीं पे आप देख सकते हैं कि जो brush lilies है वो पॉजम्स उनको खाते हैं, एनिमल है वो खाता है। अगर brush lilies हमेशा के लिए चले गए तो पॉजम क्या खाएगा? पॉजम को जो खाते हैं एनिमल्स वो क्या खाएंगे? उन एनिमल्स को जो लोग खाते हैं वो क्या करेंगे? And that is how the whole ecological system will get disturbed. और इसलिए ऐसा नहीं सोच सकते कि भाई ठीक है कुछ plants अगर दुनिया से चले गए, एक्सटिंक्ट हो गए तो what is the big issue? There is always a big issue children that we must protect each and every plant, क्योंकि हर एक प्लांट क्या है, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है, कहीं ना कहीं सारी चीजें एक दूसरे से इंटर रिलेटेड हैं। क्लियर? तो ये सारे एग्जाम्पल्स किए हमने, कुछ एग्जाम्पल्स में पिक्चर्स देखे, उनके नाम भी देखे और जाना कि why these plants are getting in endangered list. तो ये चैप्टर यहीं ख-, खत्म होता है endangered plants का। और अब एक इंफॉर्मेशन कि अगर Magnet brains के अगर आपको वीडियोस देखने होते हैं तो यूट्यूब हो गया, आपका साइट हो गया, वेबसाइट और ऐप के थ्रू आप Magnet Brains के किंडरगार्टन से ग्रेड ट्वेल्थ के वीडियोस को आराम से देख सकते हैं और अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जो प्रोवाइड करता है 100% quality free education from kindergarten to grade twelfth, वो भी किसी भी कूपन कोड दिए बिना। ओके, शुरुआत में सिर्फ दो कोर्स दे दिए और उसके बाद आपसे कूपन कोड के जरिए बाकी कोर्स कंप्लीट करने के लिए नहीं बोला जाएगा, क्योंकि Magnet Brains आपको क्वालिटी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है। ओके, और बाकी अपडेट्स के लिए अगर आपको Magnet Brains के अपडेट्स चाहिए, डेली अपडेट्स के क्या कुछ नया लेकर आ रहे हैं हम, तो आप फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर के थ्रू भी हमें फॉलो कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप Magnet Brains से हर एक चीज़ में जुड़े रह सकते हैं। ओके, तो ये था आपका first chapter of class fifth GK, that is endangered plants. Next video में हम करने वाले हैं इसकी एक्सरसाइज सॉल्व। तब तक के लिए जुड़े रहना Magnet Brains के साथ, लाइक फॉलो सब्सक्राइब करते रहना। धन्यवाद।